हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो यूर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो यदि आप मुरब्बा खाते हैं तो आपको अच्छी नीद आती है और इसके क्या-क्या फायदे होते हैं आईए आज हम जानते हैं फलों के मुरब्बे लोगों के लिए सिर्फ स्वादिष्ट ही नहीं काफी फायदेमंद भी होते हैं आउले के मुरब्ब्बे में विटामिन C, आयरन और फायवर काफी मात्रा में होते हैं जो सेहत के लिए बहुत फायदेमंद हैं इसके सेवन से कई बीमारियों से राहत मिलती है यह शरीर में खून की कमी को पूरा करता है और कब्ज एवं ऐसिडिटी की परिशानी को भी तूर करता है इसके अलावा आवले के सेवन से एनरजी आती है जिससे सरीर में चुस्ती फूर्ती रहती है सेव के मुरब्वे में आयरन, फासफोरस, प्रोटीन, कैलसियम और विटामिन B भरपूर मात्रा में होते हैं जो सरीर को उर्जा देते हैं इसके सेवन से याददास बढ़ती है और दिमाग भी ठंडा रहता है इसके अलावा सेव का मुरब्वा खाने से मुटापे की समस्या भी दूर हो जाती है जिन लोगों को रात में नीन ना आने की परेशानी है उनके लिए यह मुरब्वा खाना बहुती फायदे मंद होता है रोजाना एक मुरब्वा खाकर कई बीमारियों से आप दूर रह सकते है गाजर का मुरब्वा गाजर के मुरब्वे में आयरन और विटामिन E होता है जो आँखों की रोशनी बढ़ाता है इसके सेवन से पेट की गैस और जलन दूर होती है गाजर का मुरब्वा खाने से दिमाग तेज होता है और यह डिप्रेशन की समस्या को भी दूर करता है रोजाना इसको खाने से उच्च रक्त चाप पर दिल की बीमारियां भी ठीक होती है बेल का मुरब्वा बेल के मुरब्वे में प्रोटीन, फासफोरस, कार्बो हाइडरेट, आयरन और फाइबर होता है जो दिमाग और हिर्दे रोगों में फाइदे मंद होता है इसके अलावा यह पेट की कई समस्याओं को दूर करता है इससे ऐसे डिटी, अलसर और कब्ज की परिशानी नहीं होती बेल के मुरब्वे से रोग परती रोदक छमता भी बढ़ती है जिससे सरीर कई बीमारियों से दूर रहता है तो दोस्तो यदि आप मुरब्वा नहीं खाते तो आज से ही आप रोजाना इन इन मुरब्वों का सेवन करना सुरू कर दे हमें उमीद है कि आज की जानकारी आप के लिए काफी फाइदे मन्द होगी यदि आज की जानकारी आपको पसंद आए तो आप इसको अधिक सदिक लाईक और शेयर करना ना भूले और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धान्यवाद